एक बर फिर से आपका यूटूब चैनल पर स्वागत है आज मैं आपके लिए रेट्रोस बेशन लेके आए हूं जिसको हम इस्तकार बनाएंगे अब के लिए मैंने एक बाउल लिया है उसमें एक कप बेशन डाला है आदा चोटा चमच मिर्श पाउडर हल्दी पाउडर आदा चोटा चमच अदा चोटा चमच धन्य पाउडर ये जीरा पाउडर थोड़ी सी हीम काली मिर्च पाउडर थोड़ी सी अज्वाइन ऐसवात्त के नसार नमक को wiel है एक कटावा प्याच दोबार अग्यां धरी मिच को मिच को अब इसको हम दिरे दिरे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी ये इसे पेश्ट पनाएंज नेंगे ये थोड़ा थोड़ा ये पानि दालके इसका पेस्ट थोड़ा ठीकी रहने देते हैं लेखे हमारा बेटर जैसे त्यार हो गया अब हम चार ब्रेड लेंगे उसको हम कि ट्राइंगल छेप में काटेंगे कि ऐसे ही सारी ट्राइंगल छेप में काट लेंगे अब हम क्या सॉम करके तवा चड़ाएंगे को मीडियम ही रखेंगे इसमें ही डालेंगे अब हमारे इस बेटर में स्कूब रेड को ऐसे डूबो कर छेसे फिल करके उसको इसमें शीकने रेका है कि दके स्कूब हम कर देखें अब हम कुआ चाहरे स्कुच्छे इस से दोने तरफ से इससे शेक के इसी प्रकार हम सारे तायार कर लेंगे शाओ परकारम सारे सेख लेंगे देखे इस प्रकारम सारे टयार होगे अब इनको हम सर्व करेंगे देखे हमारे ब्रेट बेस्न टोस्ट ये ज़ादा टाइम भी नहीं लगता और फटा फटा भीवास्ट में बनाकर खाईए बच्चे बहुत खुश हो जाता है और खाते हैं बस और देदो और देदो ऐसे मांगते रहते हैं इसको आप सॉस के साथ चटनी के साथ कैसे भी खा सकते हैं आप बनाईए और जरू ट्राइ कीजिए कि यह कैसे बने और कैसे लगे मुझे कमेंट बॉक्स में लिपकर और आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो सिस्काइब कीजिए और बेल आइकन बटन दबाईए धन्यवाद